रेड्मी नोट 7 के लॉंच होने के बाद बहुत सारी लोग इंतिजार कर रहे हैं रेड्मी नोट 7 प्रो का तो आगे जाब वीडियो को एंड तक देखते रहे हैं कि आपको बताने वाला है नोट 7 पर आपको कब तक देखने को मिल जाएगा उसका लगत करने हैं इंडिया बात कर लेड्मी नोट 7 पर देखने को मिल जाता है बात कर लेड्मी नोट 7 पर देखने को मिल जाता है फोन यानि fast charging disable नहीं करेगी यह बाकियों की तरह यहाँ पर आपको USB-C type भी देखने को मिल जाता है बात के लिएपको dust proof भी देखने को मिलता है, splash proof भी देखने को मिल जाता है फोन यह अगर बारिश वगरा में phone आपका भीग जाता है तो आपको बाकी normal phone से आपका कम डर रहेगा खराब होने का तो यह चीज आपकी budget में देने के लिए ready में के लिए एक like तो यहाँ पर जरूर बनता ही है ख्यारे यहाँ पर इसके लिए बात के लिए hardware की तो यहाँ पर आपका देखने को मिलता है Snapdragon C60 पर यहाँ पर अभी थोड़ी अच्छी चीज आपके 2.2 GHz पर ही देखने को मिलता है अंडर के लॉक नहीं करा गया बाकी phones की तरह तो इतनी चोटी चीज के लिए पर बुराई करना थोड़ा गलत होगा और बात के लिए फ्रेंट में आपको 13MP का कैमरा देखने को मिल जाता है पर अपर फोन की हालाटे ने 48MP की सलवाले कैमरा को थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं यहाँ पर आपको F1.8 का अपाटचर देखने को मिलता है 0.8μpx देखने को मिलता है और इसका सेंसर की बात करता है Samsung GM1 सेंसर देखने को मिलता है हलाकि आपको Pixel Bending Technology देखने को मिलती है तो यहाँ पर आपको Official Specs में 1.6μpx लिखा गया है पर आपका सवाल यहाँ पर यहाँ पर यह आता है कि दुनिया का जो सबसादर Resolution वाला Mobile Sensor है यहाँ आपको 48 Megapixel का Sony IMX586 वो तो आपको 30-40R के फोन्स पे देखने को मिल रहा है तो ऐसे में आपका Note 7 के अंदर आपका 10 रोपिक अंदर 48 Megapixel कैसे दे दिया है आपका फेक कैमरा है क्या तो यहाँ पर आपको अतरचों का फेक यहाँ पर नहीं है दोनों के टेक्लोजी में अंतर देखने को मिलता है यहाँ पर आपको पिक्सल अर्रेंजमेंट में अंतर देखने को मिल जाता है आपको Sony IMX586 Sensor 48 Megapixel Realty में देता है जबकि बात करें Note 7 का Samsung का Sensor है आपको थोड़ा जुगाट से 48 Megapixel दे रहा है यहाँ पर आप बताना चाब को 10,000 के असपर से बहुत अच्छा Sensor देखने को मिल जाता है यहाँ पर बुराई करने का मकसद नहीं है जिन लोगों को Camera Quality आपर बहतरीन चाहिए और जिन लोगों को Performance अच्छी चाहिए फोन के अंदर यहाँ पर आपका Sensor तो पता ही लग गया फोन के दर आपका 48 Megapixel रहने वाला है यहाँ बजट डिवाइस के अंदर आपका Flagship Level Camera देखने को मिलेगा और उसके लिए बात कर परफॉमेंस की तो यहाँ पर आप एकस्पेक्ट कर सकते हैं कि Snapdragon 670, 675 या फिर आपका Snapdragon 710 ही यहाँ पर देखने को मिले पर यहाँ पर एक उर्ची आपको बताना चाहूंगा कि इससे आपके pricing थोड़ी से ज़्यादा हो जाएगी यानि आपका base variant आपका 15,000 से ऊपर थोड़ी से रहने वाला है यहाँ पर क्योंकि बात करें 15,000 से नीचे आपका Redmi Note 7 के सारे वेंट्स देखने को मिलते हैं उसके लिए बात करें Redmi Note 7 पर हो के launch की आपका Spring Festival यानि आपका China का New Year के बाद आपका launch करा जाएगा या फिर अगर हम date देखे तो आपका 5 February के बाद आपका launch करा जाएगा और इसके लिए बात करें इंडिया कि तो आपको पता है यह February से मार्स के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा उसके लिए बाद आपका थोड़ा बात है आपका चांस बन जाता है आपका Red Minute 7 पर जब आपका चाइना में launch करा जाए तो उसके एक हफते बाद यह आपका एंडिया में भी launch कर दिया जाए और आपका जल्दी करा जाता है उसके लिए नोटिविशन बलकुल यास से दबा देना उसका रिक्वेश्ट बस एक है प्लीज आसे लाइक जरूर कर देना बेना भूल आपका कुछ नहीं जाएगा लाइक करने में आपके लाइक से वीडियो बनाने के महनत सफल हो जाएगी उसके लिए कोई कोशन तो निची पूछ स पर जाकर देखों मिलता हूं सोड़ियो में डिदलन स्टे हैपी स्टेयर ब्लैस डेन बाबाए